मुंबई के जुहू बीच पर लापता लड़कों की तलाश की जा रही है जिन में से दो लड़कों के शौ बरामत कर लिए गया है तलाशी अभियान में कोजगार्ट और नौसेना के दो हेलिकोप्टर को भी लगा दिया गया है उल्टी दिशाम में हवा बैने की वज़े से वो ताखोरों को अब काफी दिक्कतों अभी सामना करना पड़ा है जिसके वज़े से बीच में ही तलाशी अभियान रोग दिया गया था लेकिन बाद में फिर से तलाशी अभियान शुरू किया गया कल समंदर की तेज लहरों की चपेट में आकर पांच लड़के बैगे थे जिन में से एक को बचा लिया गया था और आज एक बार फिर जब तलाशी अभियान शुरू किया गया है तो कोजगार्ड और नौसेना के दो हेलिकॉप्टर को भी तलाशी अभियान में लगा दिया गया है लेकिन ये अभियान बीच में रोकना भी पड़ा था जब तेज हवाओं की वज़े से गोताखुरों को दिक्कत आ रहे थी मधिप्रदेश के होशंगाबाद में एक पेट्रोल पंप पर रात के अंधेरे में एक आदमी एक युवक को बांद कर चाबुक से पीटने लगा जिसका उसने वीडियो भी बना लिया वीडियो में साफ दिखा कि पेट्रोल पंप संचालक ने एक मशीन से उसके एक दलत करमिचारी को बांद दिया और चाबुक से उसकी पिटाई करने लगा इस बीच वो से कुछ सवाल भी कर रहा था जबकि पीडित करमिचारी ने इस बीच अपनी कलती की माफी भी मांगी तब भी पिटाई करने वाले शक्स का दिल नहीं पसी जा और वो लगातार युवक को चाबुक से मारता रहा इसके बाद वहाँ पेट्रोल पंस अंचाला का एक साथी भी वहाँ पहुचा और उसने चाबुक अपने हाथ में ले लिया जिसके बाद उसने भी पिडित की चम कर पिटाई कर दी आरोपे की पिडित करमचारी ने उन्हें बिना बताय चुट्टी ली जिसकी उसे सजा दी गई इस वीडियो के सामने आने के बाद पुलिस ने दोनों आरोपियों को गिरफतार कर लिया बिहार में दर्बंगा की सेंट्रल जेल के मुलाकाती काउंटर पर न्यूज 18 के अंडरकवर एजन्ट जेल के करमचारी से बात करने लगे न्यूज 18 के स्टिंग उपरेशन ने बिहार की सेंट्रल जेलों के अंदर कैदियों को मिल रही जिसकी शुरुआत दर्बंगा की सेंट्रल जेल से हुई जहां परताल के लिए पहुँचे न्यूज 18 के अंडरकवर एजन्ट ने कैदियों से मिलने वाला पास बनवाने की कोशिश की जिस पर पहले तो काउंटर पर बैठे करमचारी ने उनसे पहचान पत्र मांगा लेकिन चंद रुपईों का लालच देने पर जेल करमचारी ने सारे नियम कायदों को ताक पर रख दिया जिसके बाद न्यूज 18 के अंडरकवर एजन्ट को बिना आईडी काट दिये जिसके न्यूज 18 के अंडरकवर एजन्ट की तलाशी तक नहीं ली गई यहाल सिर्थ दरबंगा सेंट्रल जेल का ही नहीं था मदभुनी की सेंट्रल जेल में न्यूज 18 की पर्टाल के दौरान महतेनाद गाड़ ने कैदियों के पास मुबाइल होने के दावाँ पर मोहर लगा दी क्योंकि जेल में कैदियों को मिल रही सुविधाओं का पर्दाफाश करने के लिए न्यूजेचीन के अंडरकवर एजन जान बूच कर मुलाकात का वक्त खत्मोने के बाद जेल में पहुंचे लेकिन गाड की बातों ने जेल के अंदर कैदियों को मिल रही सुविधाओं की पोल खोल दी यही नहीं गाड ने कैदियों को मुबाइल की सुविधा के बदले पैसे लेने की भी बात पबूली जिसके बाद बिहार की राजनीती और प्रशासन में हरकम पंचने में देर नहीं लगी आनन फानन में छपरा सेंट्रल जेल में हुई छापे मारी में एक मुबाइल भी परामत करने का दावा किया गया जिसके बाद जेडियू ने न्यूज एचीन की मुहिम की तारीफ करते हुए दोश्यों पर कड़ी कार्रवाई का भरोसा दिया गेंद्रिय मंत्री अश्वनी चौबे ने भी जेल की सुरक्षा से खिलवार करने वालों पर कार्रवाई की मांग की लेकिन न्यूज एचीन की इस मुहिम के बहाने आरजेडी ने नितीश सरकार पर हमला बोला जेल प्रशासन ने न्यूज एचीन के स्टिंग आपरेशन में नजर आने वाले कर्मचारियों के खिलाव जांच के बाद कार्रवाई का दावा किया हुआ हुआ हुआ